लोगतंत के मंदेर असम विधान सभा के शीतकालिंग सत्र में आपके बीच में उपसिस होकर बहुत प्रसंता हुई मैं असम विधान सभा के सभी निर्वाचित विधायकों को शुबकामनाई देता हूँ बदाई देता हूँ और आशा करता हूँ जिस अपेक्षा है आकानशाओं विश्वास भरोसे के साथ आपको भेजा है आप उसी अपेक्षा विश्वास भरोसे के साथ जनता की अपेक्षा के अनुरूप इस विधान में सभा में काम करते हुए इस प्रदेश को चौम की विकास की ओड़ ले जाएंगे असम भारत का वो पुरुप प्रदेश है जिसको कहते हैं कि पूरुप प्रदेश का दार और असम की जितनी विशेष्टा की जाए इसका सम्रद्शाली इतियास इसकी गोरोशाली प्रमप्रा है अध्यक्षी ने पूरा महाबारत का इतियास बताया ब्रमपुत्र की वो नदी जो हमारी जीवन दारा है हम सब की आस्ता विश्वास कामा क्या माताजी का मंदिर प्राकतिक रूप से देखा जाए तो असम अपने आप में इस देश का एक प्रमुप्रदेश है और कहते हैं कि जैसा जैसा कोई नहीं वेसा असम है और यहीं असम की विशेष्टा है अभी सतन के नेता राज्जी के मुख्यमंती जी ने असम के गोरोसाली इतियास यहां की समरद प्रम्प्राय परपाटिया यहां के पूरु मुख्यमंतियों का इस प्रदीश में योगदान उसके बारे में चर्चा की आठ दक्स्तों के तक इस विधान सबा का एक लंबा इतियास रहा है और जिस तरीके से मैं कह सकता हूँ कि संगर्ष के प्रेंटा जिनों ने इस प्रदेश के लिए नहीं पूरे इलाके के लिए संगर्ष किया त्याग बलिदान दिया ऐसे भारत रत्न गोफिनाज बोर्दल जी को भी हम याद करते हैं हम आज याद करते हैं हमारी संसकती संसकते संगीत को देशी नी पूरे विश्च के अंदर पहुचाने वाले भारत रत्न जिनों ने एक नया नाम दिया भुपेन हजारी जी को भी हम इस मौके पर याद करते हैं आज मैं क्रिस्बिस की भी आपको बढ़ाय देता हूँ और उसी के साथ लोगतांती मुली समझ तक देश के विकास की नई गाता लिखने वाले पुरूतर प्रदीश के अंदर जिनका विकास में बहुत योगदान रहा सिदे अटल बियारी वाजपेजी को भी वें इस मौतियों नमन और सद्धान जिली देता हूँ साथियों ये 75 साल की हमारी लोगतंत की यात्रा जिसको हम अमरत महसोक के गुरूप में मना रहे हैं इस 75 साल की लोगतंत की यात्रा के अंदर लोगतंत और शशक्त हुआ है जनता के प्रति और जवाब दे हुई है और जनता की अपिक्षाएं भी इन लोगतंतिक संस्ताओं की प्रति और बड़ी है इसलिए हमारी ज़्यादा जिम्मेदारी हो जाती है कि उनकी अपिक्षाएं आकानशाओं को पूरा कर सकें साथियों शाषन की प्रणाली कौम जितना अधिक सार तक सभागिता पुन पारदर्शी और समावेशी बनाएंगे उतनी लोगतंतिक संस्ताओं जादा जनता के प्रति जवाब देखोगी और इसलिए हमारी जिम्मेदारी बन जाती है कि हम इस लोगतांते संस्ताओं को पारदर्शीता पुन बनाएं समावेशी बनाएं और चर्चा समवाद का केंद्र बनाएं पिछले दूनों पीठासिन अधिकारें के संवेलन जो हमारी स्टाओंदी वर्ष का संवेलन था उस पीठासिन अधिकारी संवेलन ने व्याफक चर्चा की समवाद किया कि किस तरीके से हमारी इस लोगतंद की 75 साल की यात्रा और आने वाले समय के अंदर जब हमारा सो साल शताब दिवर्ष होगा लोगतंद का उस समय के हम व्याफक कार्योजना कैसे बना सकते हैं और साथियों आज मुझे गर है कि दुनिया के बड़े बड़े देश भी आज लोगतंद पर चर्चा करने लगे हैं पिछले दुना आपने देखा होगा दुनिया के बड़े लोगतंद देशों ने विचार विमस किया किस लोगतंद को केसे सशक्त किया जाए केसे मजबूत किया जाए और लोगतंत के अंदर ये माना गया कि संसिधिये लोगतंत ही सबसे बैतर विकत दुनिया के अंदर है और भारत लोगतंत की जननी है हमारी पुरातत संस्क्रती में संस्कारों विचारों में हमारी कारिशेली के अंदर हमेशा लोगतंत रहा है ये लोगतंत हमारे आजादी के बाद का लोगतंत नहीं है आप जो वितियास को देखेंगे तो आप देखेंगे कि हमारा लोग कितना समर्थाली था कितना गोरोशाली था और उसी लोगतंत की जात्रा को हमने आगे बढ़ाया लेकिन आजादी के बाद जब हमारा لوकतंत आया तो हमने उस लोकतंत को भी जनता को समर्पित किया लोकतंत जनता द्वारा जनता के लिए और जनता द्वारा पनाया गया और इसलिए मैं आज उन सविधान निर्वाता बाबा अमबेटकरजी और मनिष्यों को भी याद करना चाहता हूँ जिनों ने हमारे लोकतंत को जन्ता के प्रति समर्थित रखा और विशेश रूप से लोकतंत के अंदर समानता और लोकतंत के अंदर जन्ता का बीच में रख कर जो हमारा सविधान बना आज दुनिया के अंदर कई देश भारत के सविधान का अनुसरन कर रहे हैं और यही हमारी विशेष्टा है कि जहाँ पर हम समानता के साथ चल रहे हैं लोगतंत मुल्यों पर आस्ता विश्वास रखते हैं वह हमारे लोगतंत के में बहुलवाद और विवित्ता हैं हमारे लोगतंत को और सशक कर रहे हैं और मजबूत कर रहे हैं भारत एक ऐसा देश है जा अलग-अलग सित के अलग-अलग विवित्ता हैं अलग-अलग संस्कति हैं अलग-अलग भाशा हैं अलग-अलग खान पान है अलग-अलग वेश पुशा है लेकिन उसके बाद भी ये संपून विवित्ता है हमें जोडने का काम कर रही है उसमें मूल में लोगतंत है और इसलिए मैं कह सकता हूँ चाहे पूर में चल जाए पश्चिर में चल जाए उत्तर में चल जाए दक्षि तो मुझे लगता है कि ये बहुलवाद दलिय वैस्ता ये विवित्ता वाली संस्कती किस तरीके से हमारे लोगतंद को और शर्षक करती जारी और मजबूत करती जारी है और इसलिए जब हमारे सविधान निर्माताओं ने ये बनाया था तो उनके बूल में एक विचार था कि हम नागरिकों की संपर्पुता करें और इसलिए नागरिकों की सतंता हो वेक्ती की सतंता हो संपर्पुता हो और हमारा लोगतंद ऐसा हो कि कितने भी परिस्तिति आ जाए लेकिन हमारे लोगतंद के अंदर जनता को मद्ध में रखकर हमारी चुनाव परनाली को बनाया गया और आज हम दुनिया में गर्व कर सकते हैं कि हमारी लोगतंत के अंदर चुनाओ परणाली निश्पक्ष है निर्वाद है और इसलिए 17 आम चुनाओं के अंदर और 300 से ज़्यादा विधान सवा चुनाओं में जिस तरीके से सहज रूप से सत्ता का अस्तांतन हुआ यह हमारे लोगतंत की पागत है हमने देखा है कि दुनिया के अंदर किस तरीके से लोगतंती देशों के अंदर भी सत्ता का सहस्तांत नहीं होता लेकिन यह हमारे स्विधान की पागत है जिसके कारा हम गरुक के साथ कह सकते हैं जनता के चारा चुनिवी सरकारों पर हम विश्वास करते हैं भरोसा करते हैं और जनता का जनादेश प्राप्त करकर हम हमारी लोगतांती वरस्ताओं को चलाने का काम करते हैं साथियों विधान सवा के अंदर हमारा काम कानून बनाना है बिन मुद्दों पर चर्चा करना है समवाद करना है और किस तरीके से उस चर्चा और समवाद के माध्यम से हम एक सकारात्मक परिणाम निकाले हैं कानून बनाते समय हम जितने भी स्टेट होल्डर हैं जिनके लिए कानून मन रहें, उनसे चर्चा करें, समवाद करें, और जो जन्पतिन्जी जनता से चुनकर आये हैं, उनकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है, कि कानून बनाते समय हमें व्यापक विचार मश्च करना ची, सदनों में व्यापक चर्चा समवाद करना च जितनी कानून बनाते समय चर्चा सम्वाद होगा उतने ही बहतर कानून होगे और उतना ही हम जंता का कल्यान कर पाएंगे और इसलिए कानून बनाते समय चर्चार समवात का केंद विधान मंडल के मंदिर होने चाहिए लेकिन साथियों इस आजादी के 55 साल बाद हमें फिर से इन विधान मंडल की कारवेंपर चिंता करने के आउश्यक्ता है जिस तरीके से ये सदन चर्चार समवात के केंद बने थे सहमती आसहमती पक्ष विरोध हमारी लोगतांतिक संस्कार और संस्कृति का हिस्सा है और इसलिए हम जब विचार वेक्त करें तो विचार वेक्त करते समय जनता हमारे बूल में रहना चीए और इसलिए आज चिंता का विशेशली हमने पीटा सी नदिकारियों के संमेलन भी चिंता की थी कि जिस तरीके से विधान मंडलों के अंदर सदनों में शालिंता कम हो रही है गरिमा कम हो रही है यह हम सब के लिए चिंता का विशे है और सब को चिंता करनी पड़ेगी हम सब को सामविकूप से हम इन सदनों को चर्चा और समवाज का केंद बनाएंगे सामती आसमती प्रकर विरोध होना चीए जनता की अपिक्षाओं को सदन में रखना चीए जिस विचारधारा से चुनकर आये उस विचारधारा के आदार पर अपनी नितियों की भी चर्चा करना चीए लेकिन सदनों के अंदर नियोजित तरीके से सदन इस्तगित कराना सदन नहीं चलना यह हमारी लोकतांति प्रंप्राय नहीं है हमारी लोकतांति प्रंप्राय बहुत संबद रही है और इसलिए मेरा आपसे आगर है कि हम इन सभी विधान मंडलों को एक बैतर चर्चा समवात का केंद बनाएं और यहां पर आगर जो जनता की अपेक्षा है आकांशा है समझ्या है कटना ही है उनके बारे में सरकार का भी ध्यान डाले और सरकार की नीतियों कारेकमों में कोई कमी हो तो उसका भी ध्यान डाले कानून बनाते समय कोई कमी हो तो उसका भी ध्यान डाले लेकिन इनको चर्चा समवात का केंद बनाए वैदान हरंगामा का केंद नहीं बनना चाहिए और इसलिए हमने लोगस्वा में भी इस बात की चिंता की और सभी दलों के नेताओं से भी चर्चा की क्योंगी सत्ता आती और जाती ये परिवर्तन होती देती अगर हम लोगतन्त के भारत के इतियास को देखें विधान समाओं के इतियास को देखें तो इस सत्ता चुनाओं के अंदर कई बास सत्ताओं का परिवर्तन हुआ है राज्यों में सत्ता का परिवर्तन हुआ है दल की सरकारे आएगी जाएगी लेकिन हमारे लोगतंत मुल्यों को मजबूत करने की प्रतिबता की जिम्मेदारी हमारी है हम एक अच्छी परंपाए परिपाटिया डालें सब दल के लोग आपस में बेट कर चर्चा करें किसी विशे पर आसमत ही हो सकती, किसी मुद्दों पर आसमत ही होती है लेकिन आसमती और विरोत का तरीका भी हमें सद्नों में भी बेट कर वापस में चर्चा करकर उसकी प्रक्रिया निश्चाजित करनी पड़ेगी ताकि सद्न निर्भाद रूप से चले और ये सद्नों के अंदर व्यापक और चर्चा समध हो सके क्योंकि लोगसभा देश की सरच संस्ता है राजिय के अंदर विधान सभा लोगतंत की सरच संस्ता है और इसलिए राजियों के अंदर राजिय की लोगतंति मन्डल होंगे कि जितनी आदस संस्ता हैं राजविधान मंदल होंगे उतने हम नीचे तक चुनिवी संस्ता हैं चाहे ग्राम पंचायत है हो चाहे नगरपाली का हो तमाम जनता से चुनिवी संस्ता हो को आदस संस्ता बनाने की जिम्मेदारी विधान मंडल की है आप सब लोगों की है इसलिए मैं आपसे यही आगरे करने आया हूँ कि हम सब मिलकर एक ब्यापक प्रियास करना चीए आजाजी के अमरत मोश्वों पर कि हम लोगतानती संस्ताओं की गरीमा को बढ़ाएं इसकी मर्यादाओं को बढ़ाएं उच्च कोटी की चर्चाओं समवाद हो वाद विवाद हो तर्क हो कानून बनाते समय व्यापक रूप से हम जनता का इंपुट लेकर जनता की भावनाओं को सदन में रखें और एक बैतर चर्चा का केंद्र इन विधान मंडलों को बनाएं मुझे आशा है कि इस दिशा के अंदर हम सम्मिलकर सामुई कृप से काम करेंगे हम यहाँ पर चुनकर आएं इस प्रदेश की विकास के लिए हम यहाँ चुनकर आएं जनता के कल्यान के लिए और जनता का कल्यान और राज्य की विकास दोनों की नितिया बनती है विधान मंडलों से और सबका एक मत है हमारी विचारदारा अलग हो सकती है हमारे बिन बिन विचार हो सकते हैं हमारे अलग अलग दलों के मेनोपेस्टो हो सकते हैं लेकिन उसके बाद भी एक बाद पर विधान मंडल चाहे राज्य के हो चाहे केंद्य के हो इस मत के रहते हैं कि मेरे राज्य का कैसे विकास हो और मेरे राज्य की जनता का कैसा मैं अधिक्तम कल्यान कर सको इस मत पर सारा विधान मंदल एक मत रहता है और मुझे लगता है कि चाहे किसी भी दल की सरकार हो सरकार भी को भी जनता इस अपिक्षा से भेशती है इसलिए मुझे आशा है कि हमारे इन प्रयासों से हम जनता का अधिक्तम कल्यान कर पाएंगे नीतियों और कारेकमों को नीचे तक पहुचे उसकी चर्चा कर पाएंगे और इसकी लिए हमारी विधान मंदलों में संसदिय समीतिया भी होती यह संसदिय समीतियों का भी व्यापक कारेकरण में बदला हुआ है हम इन संसिदिय समीतियों के माध्यम से भी जनता से इस्टेट होडरों से चर्चा कर सकते हैं हमारी नीतियां कारेकम कल्यानकारी कारेकम जिन के लिए बनाये थे उन कारेकम नीतियों के माध्यम से राजिक की जनता के सामाजिक आर हम से विचार हिव्निवस्ट करकर हम सरकार को स्रकारात्म दे सकते हैं इसलिए हमारी संसद्य समीति भी मेनी संसत की तरह काम करती है और इसलिए मेरी अपेक्षा है कि इन मेनी संसत संस्मीतियों को भी हम इनके कारेकरन में व्यापक सुधार करें और इनको मजबूती दें और इनके बनाएगे पैसले नितिया कारेकरम सुझाओ सरकार अमल करें अधिक्तम सुझाओ को माने तो मुझे लगता है, कि हम लोगतंत को और से सक्ट कर पाएंगे और मजबूत कर पाएंगे मैं आपको पुना धन्यवाद देता हूँ मुझे आज पहली बार इस असम में आने का मुखा मिला मुझे स्पीकर साहब ने बताया कि पहली बार लोकसभा के स्पीकर यहाँ पर आएं मेरे लिए बहुत गोरो का विशे है और मैं आशा करता हूँ कि जैसी असम की गोरोशाली इतियास परंप्राएं परपाटिया रही है हम सब मिलकर इस असम विधान मंडलों के माध्यम से इस सधन की गोरोशाली परंप्राओं को परपाटियों का आगे बढ़ाएंगे राज्य की जितने भी लोकतान ती संस्ता है उनको स्रसक्त करेंगे मजबूत करेंगे इन संस्ताओं को समावेशी करेंगे और सबको साथ लेकर राज्य के विकास में सामोई कुरुप से योगदान देंगे आप सभी को पुना पुना धन्यवाद मैं आशा करता हूँ कि हम फिर चर्चा करेंगे आने वाले समय पर फिर समवाद करेंगे और मैंने मानिय अद्यक्ष जी को आग्रह किया है कि लोकसभा और विधान सभाएं आपस में मिलकर एक लेजिस्टर बनाए और इसके लिए आपने शुरुवाद किये एक अच्छी शुरुवाद किये आज विधान सभा का एब बनाया है जिसमें विधान सभाएं में सीधी कारवाएं होगी आज के पत्रोंगे कारवाएं होगी मुझे मानिय मुक्ध मन्तिर जी ने बताय कि पुराने विदान स्वा की कारवाएं होगी जितनी भी अभी तर डिवेट हुई है आने वाले स्वेंबर सब डिवेट इस एपपर होगी ताकि सूचना प्रोध्योगी का अधिक्तम उप्योग हम कर सकें और जनता भी हमारे इस कारेकरण को हमारे इस कारे को हमारी कारवाई को सीधा देख सके जिस अपेक्षा है आकानशाओं से बेजी उन आकानशाओं को पूरी करते यहां पर दिखें ताकि लोकतांतिस संस्ताओं के प्रति जनता का और विश्वास भरोसा बड़े आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद